मेरे YouTube channel my life my way पर आज आपका स्वागत है फिर से। और आज आइए हम पढ़ते हैं Premchand की बहुत ही चर्चित कहानी thakur ka kuwa, जहां पर सवर्णों द्वारा छोटी जातियों के लोगों पर किए जाने वाले अमानवीय व्यवहार का चित्रण हुआ है। और यह चित्रण ऐसा हुआ है जैसे कि हमारे सामने ही यह घटना घट रही हो। काफ़ी सजीव चित्रण है ये। तो आइए हम कहानी को विस्तार पूर्वक पढ़ते हैं और इस भेदभाव के जख्म को टटोलने की कोशिश करते हैं। जोखू ने लोटा मुंह से लगाया तो पानी से सख्त बदबू आई। गंगी से बोला, यह कैसा पानी है? मारे बास के पिया नहीं जाता, गला सूखा जा रहा है और तू सड़ा पानी पिलाए देती है। गंगी प्रतिदिन शाम को पानी भर लिया करती थी। कुआं दूर था, बार बार जाना मुश्किल था। कल वह पानी लाई तो उसमें गंध बिल्कुल न थी, लेकिन आज पानी में बदबू कैसी? लोटा नाक से लगाया तो सचमुच बदबू थी। जरूर कोई जानवर कुएं में गिरकर मर गया होगा, मगर दूसरा पानी आवे कहाँ से? वह जानती थी कि ठाकुर के कुएं पर कोई चढ़ने नहीं देगा, लोग दूर से ही डांट बताएंगे। साहू का कुआं गांव के दूसरे सिरे पर है, परंतु वहां भी कौन पानी भरने देगा। चौथा कुआं गांव में है नहीं। इधर जोखू कई दिन से बीमार है। कुछ देर तक तो प्यास रोके चुप पड़ा रहा, फिर बोला, अब तो मारे प्यास के रहा नहीं जाता, ला थोड़ा पानी नाक बंद करके पी लूं। लेकिन गंगी ने पानी न दिया। खराब पानी पीने से बीमारी बढ़ जाएगी, इतना वह जानती थी, परंतु यह नहीं जानती थी कि पानी को उबाल देने से उससे खराबी जाती रहती है। बोली, यह पानी कैसे पियोगे? ना जाने कौन जानवर मरा है। कुएं से मैं दूसरा पानी लाए देती हूँ। जोखू ने आश्चर्य से उसकी ओर देखा, दूसरा पानी कहाँ से लाएगी? ठाकुर और साहू के तो दो कुएं हैं, क्या एक लोटा पानी न भरने देंगे? हाथ पांव तुड़वा आएगी और कुछ ना होगा। बैठ चुपके से, ब्रह्म देवता आशीर्वाद देंगे, ठाकुर लाठी मारेंगे, साहू जी एक के पांच लेंगे। गरीबों का दर्द कौन समझता है? हम तो मर भी जाते हैं तो कोई द्वार पर झांकने नहीं आता। कंधा देना तो बड़ी बात है, ऐसे लोग कुएं से पानी भरने देंगे? इन शब्दों में कड़वा सत्य था। गंगी क्या जवाब देती, किंतु उसने वह बदबूदार पानी उसे पीने न दिया। वह पानी लेने के लिए ठाकुर के कुएं की तरफ चल दी। रात के नौ बजे थे। थके मांदे मजदूर ठाकुर के घर के आसपास जो थे वो सो चुके थे। ठाकुर के दरवाजे पर दस पांच बेफिक्रे जमा थे। मैदानी बहादुरी का तो अब न जमाना रहा है न मौका। कानूनी बहादुरी की बातें हो रही थी। वे लोग आपस में बात कर रहे थे। कितनी होशियारी से ठाकुर ने एक थानेदार को एक खास मुकदमे में रिश्वत दे दी और साफ निकल गए। कितनी अकलमंदी से एक मार्के के मुकदमे की नकल ले आए। नजीर और मोहतमिम सभी कहते थे नकल नहीं मिल सकती।
कोई पचास मांगता, कोई सौ। यहाँ बेपैसे कौड़ी नकल उड़ा दी। काम करने का ढंग चाहिए। इसी समय गंगी कुएं से पानी लेने पहुंची। दिए की धुंधली रोशनी कुएं पर आ रही थी। गंगी जगत की आड़ में बैठी मौके का इंतजार करने लगी। गंगी जगत की आड़ में बैठी मौके का इंतजार करने लगी। इस कुएं का पानी सारा गांव पीता है, किसी के लिए रोक नहीं, सिर्फ यह बदनसीब नहीं भर सकते। गंगी का विद्रोही दिल रिवाजी पाबंदियों और मजबूरियों पर चोटें करने लगा। हम क्यों नीच हैं? यह लोग क्यों ऊंचे हैं? इसलिए कि यह लोग गले में धागा डाले रहते हैं। यहाँ तो जितने हैं एक से एक छठे हैं। चोरी ये करें, जाल फरेबी ये करें, झूठे मुकदमे यह करें। अभी ठाकुर ने तो उस दिन बेचारे गड़रिए की एक भेड़ चुरा ली थी, बाद में मारकर खा गया। इन्हीं पंडित जी के घर में बारह मासा जुआ होता है। यही साहू जी तो घी में तेल मिलाकर बेचते हैं, काम करा लेते हैं, मजदूरी देते, नानी मरती है। किस बात में है हमसे ऊंचे? हाँ, मुंह में हमसे ऊंचे हैं। हम गली गली चिल्लाते नहीं कि हम ऊंचे हैं, हम ऊंचे। कभी गांव में आ जाती हूँ तो रस भरी आंखों से देखने लगते हैं, जैसे सब की छाती पर सांप लौटने लगता है। परंतु घमंड यह है कि हम ऊंचे हैं। कुएं पर किसी के आने की तभी आहट हुई। गंगी की छाती धक धक करने लगी। कहीं देख ले कोई तो गजब हो जाए। एक लात भी नीचे न पड़े। उसने घड़ा और रस्सी उठा ली और झुक कर चलती हुई एक वृक्ष के अंधेरे साये में जा खड़ी हुई। कब इन लोगों को दया आती है किसी पर? बेचारे महंगू को इतना मारा कि महीनों लहू थूकता रहा, इसलिए तो उसने बेगार ना दी थी। उस पर यह लोग ऊंचे बनते हैं। कुएं पर तभी दो स्त्रियां पानी भरने आई। इनमें बातें हो रही थी। खाना खाने चले और हुक्म हुआ कि ताज़ा पानी भर लाओ, घड़े के लिए पैसे नहीं हैं। यहाँ पर दो स्त्रियों की बातचीत के माध्यम से प्रेमचंद जी ने यह दिखाया है कि जो लोग छोटी और बड़ी जाति के बीच भेदभाव करते हैं और छोटी जाति वालों से घृणा करते हैं, उन पर अत्याचार करते हैं, वे अपने घर में भी अपनी स्त्रियों पर अत्याचार करने से बाज नहीं आते हैं। उनकी दिमागी हालत ही उस तरह की है। ऐसे लोग मनुष्य के नाम पर शर्मिंदगी ही पैदा करते हैं। जो अपने घर की स्त्रियों का सम्मान नहीं करते, उन्हें इज्जत नहीं देते, वे और किसी को क्या इज्जत देंगे। इस बात की ओर भी प्रेमचंद जी ने दो स्त्रियों के बातचीत के माध्यम से थोड़ी दृष्टि डाली है। वे बात कर रही हैं, हम लोगों को आराम से बैठे देखकर जैसे मर्दों को जलन होती है। हाँ, यह तो ना हुआ कि कलश भरकर उठा लाते, बस हुक्म चला दिया कि ताज़ा पानी लाओ, जैसे हम लौंडिया ही तो हैं। लौंडिया नहीं हो तो और क्या हो तुम? रोटी कपड़ा नहीं पाती, दस पाँच रुपए छीन झपट कर ले ही लेती हो, और लौंडिया कैसी होती है? दूसरी स्त्री कहती है, मत लजाओ दीदी, छिन भर आराम करने को जी तरस कर रह जाता है। इतना काम किसी दूसरे के घर कर देती, इससे कहीं आराम से रहती। ऊपर से वह एहसान मानता, यहाँ काम करते करते मर जाओ पर किसी का मुंह ही सीधा नहीं होता। दोनों स्त्रियां पानी भरकर चली गईं तो गंगी वृक्ष की छाया से निकली और कुएं के जगत के पास आई। बेफिक्रे चले गए थे। ठाकुर भी दरवाजा बंद कर अंदर अंगना में सोने जा रहे थे। गंगी ने क्षणिक सुख की सांस ली। किसी तरह मैदान तो साफ हुआ। अमृत चुराने के लिए जो राजकुमार किसी जमाने में गया था, वह भी शायद इतनी सावधानी के साथ और समझबूझ कर न गया होगा। गंगी दबे पांव कुएं के जगत पर चढ़ी। विजय का ऐसा अनुभव उसे पहले कभी न हुआ था। उसने रस्सी का फंदा घड़े में डाला, दाएं बाएं चौकन्नी दृष्टि से देखा, जैसे कोई सिपाही रात को शत्रु के किले में सुराख कर रहा हो। अगर इस समय वह पकड़ ली गई तो फिर उसके लिए माफी या रियायत की रत्ती भर उम्मीद नहीं। अंत में देवताओं को याद करके उसने कलेजा मजबूत किया और घड़ा कुएं में डाल दिया। घड़े ने पानी में गोता लगाया, बहुत ही आहिस्ता, जरा भी आवाज ना हुई। गंगी ने दो चार हाथ जल्दी जल्दी मारे, घड़ा कुएं से मुंह तक आ पहुंचा। कोई बड़ा सहजोर बलवान भी इतनी तेजी से उसे न खींच सकता था। गंगी झुकी के घड़े को पकड़कर जगत पर रखे कि एकाएक ठाकुर साहब का दरवाजा खुल गया। शेर का मुंह इससे अधिक भयानक ना होगा जितना इस समय गंगी को वह ठाकुर का दरवाजा खुला हुआ दरवाजा महसूस हुआ। गंगी के हाथ से डर के मारे रस्सी छूट गई। रस्सी के साथ घड़ा धड़ाम से पानी में गिरा और कई क्षण तक पानी में हिलकोरे की आवाज़ें सुनाई देती रही। ठाकुर चिल्लाया, कौन है, कौन है? वह पुकारते हुए कुएं की तरफ आया और गंगी जगत से कूदकर भागी जा रही थी। घर पहुंचकर जब उसने देखा तो यह पाया कि जोखू लोटा मुंह से लगाए वही मैला गंदा पानी पी रहा है। इस तरह से हमने इस कहानी में यह देखा कि सवर्णों के द्वारा छोटी जातियों पर होने वाले अत्याचार की यह तस्वीर हूबहू प्रस्तुत करती है कहानी। नीची जाति के लोगों को जैसे जीवन जीने का भी हक नहीं है, जीवन के लिए ज़रूरी चीज़ें जैसे पानी के लिए भी उन्हें तरसना पड़ता है। वे पशु से भी बुरी स्थिति में अपना जीवन यापन करते हैं। और प्रेमचंद इसी तरह की समस्याओं के ऊपर अपनी कहानियों के माध्यम से एक यथार्थ चित्र प्रस्तुत करते हैं। ये थी कहानी thakur ka kuwa. मैं आपसे मिलती हूँ फिर अगले वीडियो में कुछ और कहानी के साथ। तब तक के लिए अगर ये कहानी अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।